JAVA सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज के इस वीडियो में हम आपको multithreading का एक और method बताने वाले हैं जिसका नेम है interrupt. हम ये बताएंगे कि interrupt method क्या होता है, इसका प्रोग्राम भी डिस्कस करेंगे जिसमें हम जो भी थ्योरी आपके साथ शेयर करेंगे उसी चीज़ को प्रैक्टिकली हम प्रूव करेंगे। तो interrupt method क्या होता है? Interrupt is a method of thread class, ठीक है, ThreadClass का method है, यहाँ पे मैंने थ्रेड नहीं लिखा। Interrupt is a method of thread class that is use to interrupt the thread, जिसका यूज़ करके हम थ्रेड को interrupt कर सकते हैं। ये ThreadClass का ही method है, थ्रेड को interrupt करने के लिए इसका यूज़ हम करते हैं। तो यहाँ पे आपको दो पॉइंट्स याद रखना होगा। If any thread is in sleeping state और ब्लॉकिंग स्टेट और वेटिंग स्टेट, जो भी आप बोलो, then we can easily interrupt the execution of thread by throwing InterruptedException. अगर आपका थ्रेड स्लीपिंग स्टेट में है, ब्लॉक्ड स्टेट में है या फिर वेटिंग स्टेट में है, तब अगर आप उस थ्रेड के साथ आप interrupt method अप्लाई करेंगे तब आपका थ्रेड को आप interrupt करके वहीं वेटिंग स्टेट में रोक सकते हैं। लेकिन जब आप interrupt करके रोकेंगे थ्रेड को तो वो एक एक्सेप्शन थ्रो करेगा, उसका नेम है InterruptedException. तो हमें इस एक्सेप्शन को हैंडल करना पड़ेगा। और मान लो सेकंड कंडीशन क्या हुआ, if thread not in sleeping और waiting state then thread execute normally. मान लो हमारा थ्रेड जो है वो स्लीपिंग या फिर वेटिंग स्टेट में नहीं है, वो रनिंग स्टेट में है, तो अगर हम interrupt method अप्लाई करेंगे तो हमारा थ्रेड interrupt नहीं होगा, वो नॉर्मल एग्जीक्यूट कर जाएगा जैसा बिना interrupt method के वो करता है। यहाँ पे थ्रेड लाइफ साइकिल का फिगर में समझाता हूँ मैं आपको। सबसे पहले न्यू स्टेट में हमने थ्रेड को क्रिएट करा, यहाँ पे टी वन थ्रेड हमने क्रिएट करा। फिर स्टार्ट method से हमने क्या किया, टी वन को स्टार्ट कर दिया, तो वो रेडी स्टेट में आ गया, रनिंग से रेडी में आ गया। अभी थ्रेड शेड्यूलर ने हमारे टी वन थ्रेड को पिक किया, सेलेक्ट किया, तो वो रनिंग स्टेट में यहाँ पे आ चुका है। अभी थ्रेड रनिंग स्टेट में है, तो अगर रनिंग स्टेट में थ्रेड है और मैं लिखूँ टी वन डॉट interrupt, ठीक है, T one dot interrupt method मैंने थ्रेड के साथ अप्लाई किया, तो अभी ये हमारा interrupt method काम नहीं करेगा क्योंकि थ्रेड रनिंग स्टेट में है। तो फिर ये काम कैसे करेगा? इसका काम करने का तरीका ये होता है कि रनिंग स्टेट में जो भी थ्रेड है, जैसे यहाँ पे टी वन थ्रेड रनिंग में है, सबसे पहले हमें इस रनिंग स्टेट से थ्रेड को वेटिंग स्टेट में लाना होगा। तो वो हम कैसे लाएंगे, दो तरीका होता है, या तो आप T one dot sleep method लिखो और यहाँ पे कुछ भी वैल्यू दे दो, या फिर आप T one dot join method, इन मेथड्स का यूज़ करके आप रनिंग स्टेट से थ्रेड को वेटिंग स्टेट में ला सकते हैं। अगर थ्रेड मान लो वेटिंग स्टेट में यहाँ पे टी वन आ चुका है, तो अभी अगर वेटिंग स्टेट में हम अप्लाई करें यहाँ पे टी वन डॉट interrupt. अगर अभी interrupt method हम यहाँ पे अप्लाई करें, थ्रेड वेटिंग स्टेट में है, तो हमारा थ्रेड यहीं पे interrupt हो जाएगा, वेटिंग स्टेट में ही वो रह जाएगा, इसके आगे वो एग्जीक्यूट नहीं करेगा, वो रेडी स्टेट में नहीं जाएगा, क्योंकि हमने interrupt method लगा के उसे यहीं पे वेटिंग स्टेट में ही क्या किया है, interrupt करके रख लिया है। तो चलिए इसी चीज़ को हम प्रैक्टिकली आपको प्रूव करके देते हैं कि कैसे interrupt method थ्रेड को वेटिंग स्टेट में ही interrupt कर देता है।
प्रोग्राम में आप देखो क्लास ए हमने बनाया है और इस क्लास में हमने ThreadClass की मदद से थ्रेड को डिफाइन किया हुआ है। ThreadClass के पास एक method होता है रन method, तो रन method को हमने यहाँ पे ओवरराइड किया है और इस रन method के अंदर हमने क्या कोड लिखा है, हमने वो कोड लिखा है जो हम अपने थ्रेड से परफॉर्म करवाना चाहते हैं। तो नीचे देखो हमने एक टी वन नाम का थ्रेड बनाया है और इसे स्टार्ट किया हुआ है स्टार्ट method की मदद से। तो स्टार्ट method थ्रेड को स्टार्ट भी करता है और अंदर ही अंदर इम्प्लिसिटली रन method को कॉल भी करता है। तो इसका मतलब इस टी वन थ्रेड का काम क्या है, इस टी वन थ्रेड का एक ही काम है, रन method के अंदर लिखे गए T one thread running message को फाइव टाइम्स प्रिंट करना, यही इसका जॉब है। तो हम जो भी अपने से थ्रेड बनाते हैं, जो भी चाइल्ड थ्रेड हम क्रिएट करते हैं खुद से, उस थ्रेड को अगर आप कुछ भी टास्क असाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रन method में ही उसका कोड लिखना होगा। अगर इस कोड को अभी मैं रन करूँ तो इसका आउटपुट बड़ा ही सिंपल आएगा। उसके बाद हम आपको interrupt method भी बताएंगे वो कैसे काम करता है। तो अभी प्रोग्राम हमारा कंपाइल हो रहा है, अब हम इसे क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे। तो थोड़ा सा टाइम दे देते हैं। अब एग्जीक्यूट करा हमने तो देखो हमारा T one thread running five times आ गया, मतलब ये फाइव टाइम्स हमारा टी वन थ्रेड एग्जीक्यूट किया। अब हमें क्या करना है, इस थ्रेड को रनिंग स्टेट से वेटिंग स्टेट में डालना है, क्योंकि जब तक थ्रेड वेटिंग स्टेट में नहीं जाएगा हमारा interrupt method काम नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम स्लीप method यूज़ करेंगे ThreadClass का। हम एक सेकेंड के लिए थ्रेड को वेटिंग स्टेट में डाल रहे हैं। ठीक है, तो थ्रेड लिखना होगा, ThreadClass का method है थ्रेड डॉट स्लीप। तो अभी अगर इस प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट करेंगे तो हमें InterruptedException मिलेगा, क्योंकि स्लीप method InterruptedException throw करता है। हमने थ्रेड को एक सेकेंड के लिए interrupt करा है, इसीलिए InterruptedException हमें बोल रहा। तो हमें क्या करना होगा, ट्राई कैच लगा के इस एक्सेप्शन को खुद से हैंडल करना होगा। तो हम ट्राई ब्लॉक के अंदर इस सभी कोड को लिख देंगे जिसमें एक्सेप्शन अकर हो रहा, हमने लिख दिया। अब यहाँ पे कैच ब्लॉक बनाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे, अपने एक्सेप्शन को हैंडल करेंगे। तो कैच ब्लॉक में क्या एक्सेप्शन थ्रो हो रहा था, InterruptedException. तो यही एक एक्सेप्शन यहाँ पे हम लिखेंगे। ठीक है, तो अभी एक्सेप्शन को हमने हैंडल कर लिया है। यहाँ पे एक मैसेज भी हम दे सकते हैं, वो क्या होगा, यहाँ पे लिख रहे टी वन थ्रेड, क्या लिख दे, जैसे टी वन थ्रेड टर्मिनेटेड, ठीक है, ये मैसेज हमने लिख दिया। ये एक्सेप्शन हैंडल होगा तभी आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं। अभी इस प्रोग्राम को अगर हम रन करें तो इसका आउटपुट आप देखिएगा, हमने एक्सेप्शन को हैंडल किया हुआ तो एक एक सेकेंड के interrupt होने के बाद आउटपुट आएगा। वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब हमारा थ्रेड एक सेकेंड के लिए वेटिंग स्टेट में जा रहा है, उसके बाद वो फिर से रनिंग स्टेट में आ जा रहा। लेकिन हमारा रिक्वायरमेंट क्या है कि जब थ्रेड पहली बार वेटिंग स्टेट में जा रहा है एक सेकेंड के लिए, वहीं पे हम इसको interrupt कर दें, उसके बाद ये सारा कोड एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। हमारा रिक्वायरमेंट ये है। तो अभी हम क्या करेंगे, जब थ्रेड वेटिंग स्टेट में जाएगा तभी हम उसको interrupt कर देंगे। तो यहाँ पे मैसेज यूज़ करेंगे, method यूज़ करेंगे interrupt. ये क्या करेगा, जैसे ही पहली बार थ्रेड वेटिंग स्टेट में जाएगा उसी टाइम पे हमारा interrupt method कॉल होगा और थ्रेड वहीं पे interrupt हो जाएगा, ठीक है। तो इसका रिजल्ट अभी आप देखिएगा, interrupt method अपना भी काम दिखाएगा। प्रोग्राम हमारा कंपाइल हो रहा, अब हम इसे रन कर रहे हैं। तो देखो एक बार थ्रेड गया हमारा रनिंग स्टेट में एग्जीक्यूट हो गया। ये रन होने के बाद हमारा थ्रेड एक बार के लिए एक सेकंड के लिए वेटिंग स्टेट में गया। जैसे ही एक सेकंड के लिए यहाँ से वो वेटिंग स्टेट में गया, यहाँ पे हमने थ्रेड को क्या किया, एक सेकंड के लिए वेटिंग स्टेट में डाल दिया। तो जैसे ही यहाँ पे एक सेकंड के लिए वेटिंग स्टेट में वो गया, हमारा interrupt method कॉल हो गया और वो क्या किया, थ्रेड को interrupt कर दिया, वहीं पे वेटिंग स्टेट में ही उसे क्या कर दिया, टर्मिनेट कर दिया, रोक दिया। तो हमारा कर्सर यहाँ से जंप करके कैच ब्लॉक में आया और टी वन थ्रेड टर्मिनेटेड ये मैसेज मिल गया। लेकिन अगर हम यहाँ पे थ्रेड को वेटिंग स्टेट में नहीं डालेंगे तब ये interrupt method का कोई भी यूज़ आपको नहीं दिखेगा। interrupt method तभी अपना काम दिखाता है, तभी अपना काम करता है जब थ्रेड वेटिंग स्टेट में जाता है। अभी थ्रेड रनिंग स्टेट में रहेगा। तो यहाँ पे देखो हमें लाइन नंबर 14 पे exception interrupted thrown in body corresponding try यहाँ पे बोल रहा। तो अभी एक्सेप्शन कोई आ ही नहीं रहा, तो हम इसे हैंडल नहीं करेंगे तो भी चलेगा। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको हटा दे रहे हैं क्योंकि हमने स्लीप मेथड हटा दिया तो अभी कोई एक्सेप्शन नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे एक कार्ली ब्रैकेट एक्स्ट्रा है, इसे रिमूव करते हैं। अभी हम क्या कर रहे हैं, प्रोग्राम को अपने कंपाइल कर रहे हैं। अभी हमारा प्रोग्राम देखो कंपाइल हो गया, अब हम इसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखो अभी हमारा T one thread five times execute हो गया। इसका मतलब interrupt method अभी कुछ नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि हमारा थ्रेड एक बार जब रनिंग स्टेट में गया ना तो वो रनिंग स्टेट में ही रह गया और फाइव टाइम्स एग्जीक्यूट कर गया। तो अगर आपको interrupt method को यूज़ करना है तो आपको अपने थ्रेड को वेटिंग स्टेट में ले जाना पड़ेगा, तभी आप interrupt method यूज़ करके उसे रोक पाएंगे, नहीं तो नहीं रोक पाएंगे। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था हमारा interrupt method का। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।